हेलो स्टूडेंट्स वेलकम टू ओनलाइन कलाशी ओफ एडवान सिनियर स्केंडरी स्कूल मुंडाल हमने लास्ट लेक्षर के अंदर कंपोजीड क्या होता है फेंडामेंटल थोरम ओफ अर्थमेटिक हमने डिसकस कर लें ओफ प्राइम फेक्टर वाड़ा हमने कोश्चन डि क्या है 1.2 क्या है एक्स्प्रेश इज नमबर एक्स्प्रेश इज नमबर एज प्रोडेक्ट ओप इट्स प्राइम फेक्टर यानि क्यों में कोश्चन फर्ष्ट गिवन है कि पहला पार्ट 140 के हमने प्राइम फेक्टर करने हैं तो इसे हम सोल करेंगे 140 लिखा इसके प्राइम फेक्टर कैसे होंगे हमने पिछली कलास के अंदर किया हुआ है 100 के यह हमने फेक्टर करने हैं तो पहले यह टू पर जाएगा 70 फिर टू पर 35 फिर 5 पर 7 फिर 7 पर 1 यह होगे इसके प्राइम फेक्टर अब इसको लिखेंगे 2 इंटो 2 इंटो 5 इंटो 7 यह हमने इसके क्या लिखे प्राइम फेक्टर इसको आगे हम कैसे लिख सकते हैं फंडामेंट्र थे में फिर्टमेंटिक एकॉर्डिंग 2 की पावर 2 इंटो 5 इन्टो 7 यह पर 2 की पावर 2 क्यों लिखा क्योंकि 2 की 2 के साथ प्रोडू क्यह nessa है तो इसलिए हमने 2 कितने बार आया, 2 बार, तो इसलिए उपर कितना लिखा हमने, 2 into 5 into 7, ये question हमारा complete हुआ, सेकिंड पार्ट देखिए, सेकिंड पार्ट के अंदर क्या कहा गया उसने, 156, तो 156 के हम प्राइम फेक्टर सेम करेंगे, 2 से कितने बार जाएगा, 7, 8, फिर 2 पर, क्योंकि दरिये क्या रही है, even number आरा, तो 2 से ही divide होगा, ये 3 पर गया, ये 9 पर गया, अब इसका सम देखिए, 3 और 9, 12, 12 को 3 divide करता है, बिल्गुल करता है, ये number 3 से divide होगा, 1, 13, 13 सेम क्या एक prime number है, ये 1 पर गया, तो 156 के हम कैसे लिखेंगे, 2 into 2 into 3 into 13, यानि कि 2 की power 2 into 3 into 13, ये हो गया, ये मारा क्या हुआ, प्राइम फेक्टर, प्रोडेक्ट रोफिट्स प्राइम फेक्टर, ये था हमारा क्योश्चन, अब इस क्योश्चन का थर्ड पार्ट, सभी स्टुडेंटों ने थर्ड और फोर्थ सम करना है, आज मैं लाश्ट का पार्ट करता हूं इसका, 7, 4, 2, 7, 4, 2, 9, 7, 4, 2, 9, ये देखिए, ये जो क्वेश्चन है, हमारे सामने देखिए, इसकी डिजिट का हम सम करेंगे, तो कितना होगा, 22 होगा इन सभी नंबरों का सम, तो 22 को 3 डिवाइड ही नहीं करता, तो डिवाइड नहीं करता, 4 वैसे डिवाइड नहीं करेगा, क्योंकि लास्ट में क्या है, ओड नंबर है, 5 इसको डिवाइड नहीं करेगा, यूनिट पलेस पर, 0 और 5 नहीं है, 6 भी इसको डिवाइड नहीं करेगा, क्योंकि यूनिट प्लेस पर इमन नमबर नहीं है सेवन भी नहीं कर रहा एट भी नहीं कर रहा तो डारेट पहले कौन सा कर देगा थर्टेन कौन सा इसको डिवाइड करेगा थर्टेन देखिए क्या आएगा तेरा बंज पैसेट कितने बचे नौ तू पर से आगया तेरा पंज पैसेट नौ तेरा से इक्यान में अच्छा ऐसे भी नहीं देखिए दवारा सेवन फोर टू नाइन को थर्टेन से जिवाइड करेंगे थर्टेन इसको डिवाइड नहीं करता वहीं तो क्या कुन करेगा सेवनटीन सेवनटीन को देखिए स्तरा चोक अडिशाट उनेतर सत्तर छे तीन पर इक्यावन वन वन नाइन आएगा स्तरस का एक सो उन्नेश यह होगा अब सतरा इसको नहीं करेगा उन्नीश पर टू थ्री तो यानि की इसके प्राइम फैक्टर हमारे क्या हुए सेवनटेन नाइनटीन इन्टो टवन्टी थ्री यह हमारे क्या आगए प्राइम फैक्टर इस कोश्चन की क्या आगए हमारे प्राइम फैक्टर क्योंकि इस कोश्चन के फैक्टर रहने कर ठुड़े क्योंदे के नमब्र में सहितरा से ज्टा कर डिवाइड होता है फिर उननी से ज्टा कर डिवाइड होता है तो यांनीकि इसलिए यह मैंने आपको कुच्छिन कराया मैं इसे आपको डारेक्ट गर्षे करने के लिए दे देता लेकिन आपको डिवाइड करने में प्रोब्लम हो सकती थी इसलिए मैंने आपको बता दिया किसके यह प्राइम फैक्टर होंगे आज के लिए इतना ही next question हम लेक्ष लेक्षर में करेंगे thank you very much